ठीक है, अब देखो आपके पास जो फर्स्ट क्वेश्चन असेंडिंग ऑर्डर का फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, ये है, ठीक है, ये है six thousand nine hundred fifty two, nine thousand five hundred fifty two, six thousand five hundred ninety two, five thousand six hundred ninety two और six thousand five hundred twenty nine. ठीक है, आपने क्या करना है, सबसे पहले इनके इनमें से आपने छोटा नंबर ढूंढना है। ठीक है, तो ये नंबर सिक्स थाउजेंड है, ये नाइन थाउजेंड है, ये भी सिक्स थाउजेंड है, ये फाइव थाउजेंड है और ये सिक्स थाउजेंड है। अब देखो ये नाइन बड़ा हुआ, ठीक है, अब सिक्स क्या हुआ, इनसे छोटा हुआ, ठीक है, और ये सिक्स भी इनसे छोटा हुआ, ये फाइव सिक्स से भी छोटा है और ये सिक्स, ये सिक्स, ये सिक्स और सिक्स, ये तीनों क्या हो गए, बराबर हो गए। और फाइव क्या हुआ, मतलब आपके पास जो ये फाइव है छोटा नंबर है, ठीक है, आपने थाउजेंड वाले प्लेस से देखने हैं मतलब नंबर, ठीक है, और ये है five thousand six hundred ninety two, five thousand six hundred ninety two यहाँ पे छोटा नंबर है तो ये आएगा पहले, ठीक है। अब देखो ये नंबर हो गया ना ये वाला, अब आप इन फोर नंबर में से देखोगे कि नेक्स्ट कौन सा नंबर आएगा। अब आपने क्या करना है, ये देखो नाइन, नाइन थाउजेंड तो ज़्यादा बड़ा हो गया, ठीक है, आप सिक्स थाउजेंड का देखो, six thousand nine hundred fifty two, six thousand five hundred ninety two, six thousand five hundred twenty nine, ठीक है, ये सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड है और ये सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, नाइन हंड्रेड तो बड़ा हो गया तो आप इस नंबर को भी छोड़ दोगे, नाइन थाउजेंड वाला आपने वैसे छोड़ दिया। ये है six thousand five hundred ninety two और ये है six thousand five hundred twenty nine, ये फाइव हंड्रेड नाइन्टी टू है और ये फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन है, तो नाइन्टी टू बड़ा होता है या ट्वेंटी नाइन बड़ा होता है, नाइन्टी टू बड़ा होता है, तो आप इस नंबर को भी छोड़ दोगे तो पहले आएगा ये ट्वेंटी नाइन वाला नंबर, ठीक है। अब इस, इस, इस वाले नंबर के बाद आपके पास, ठीक है, ये जो नंबर है, ये वाले नंबर के बाद आपके पास कौन सा नंबर आएगा, तो आपने इन तीन नंबर में से लिखना है। अब जो नाइन थाउजेंड है ये बड़ा नंबर है, इसको तो हम साइड पे रख देंगे। ये है six thousand nine hundred fifty two और ये है six thousand five hundred ninety two, तो इन दोनों में छोटा नंबर कौन सा है, ये वाला नंबर है, तो ये आएगा थर्ड नंबर पे। अब इस नंबर से बड़ा नंबर देखो,
One जा ten ten two जा twenty ten three जा
इस नंबर से बड़ा नंबर आया ये six thousand nine hundred fifty two, ये आएगा फोर्थ नंबर पे और लास्ट में आएगा आपके पास nine thousand five hundred fifty two. अब देखो आपने इसको आंसर में कैसे लिखना है। आंसर में आपने पहले ये नंबर लिखना है, फिर ये नंबर लिखना है, फिर ये नंबर, फिर ये नंबर और फिर ये नंबर। आपने जैसे डिसेंडिंग ऑर्डर वाले क्वेश्चन किए ना, आपने इसको भी वैसे करना है, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर वालों को भी। लेकिन डिसेंडिंग में क्या था, डिसेंडिंग में सबसे पहले बड़ी बड़े वाले न्यूमरल्स आ रहा था, लेकिन असेंडिंग में क्या आएगा, छोटा पहले, फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा और लास्ट में जो सबसे बड़ा वाला नंबर होगा। अब देखो आपने इसको लिखना कैसे है।
ठीक है, ऐसे लिखोगे आप फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अब देखो आपने सेकंड क्वेश्चन कैसे करना है, आपने सेकंड भी ऐसे करना है। आपने सेकंड में क्या करना है, पहले सबसे छोटा वाला नंबर ढूंढना है। ये है eight thousand ninety two, nine thousand eighty two, nine thousand ninety two, eight thousand eighty two, nine thousand twenty nine. Nine thousand वाला नंबर क्या हुआ, वो तो बड़ा हो गया। तो आप क्या करोगे, पहले एट थाउजेंड वाला नंबर देखोगे। ये आपके पास नंबर है एट थाउजेंड नाइन्टी टू, ठीक है, ये आपके पास नंबर है एट थाउजेंड नाइन्टी टू और ये नंबर है एट थाउजेंड एट्टी टू। तो नाइन्टी टू बड़ा होता है कि एट्टी टू बड़ा होता है, नाइन्टी टू बड़ा होता है। तो हम पहले कौन सा नंबर लेंगे, एट्टी टू वाला नंबर लेंगे पहले, ठीक है। अब आगे है आपके पास, देखो बाकी तो नाइन थाउजेंड वाले नंबर है ना, तो दूसरा नंबर आपके पास ये आएगा एट थाउजेंड वाला, एक ही नंबर बचा ना, ये आएगा। अब आपने देखना है नाइन थाउजेंड वाले नंबर में से, ये है nine thousand eighty two, nine thousand ninety two, nine thousand twenty nine. तो अब आपने क्या करना है कि नाइन थाउजेंड में देखना है छोटा वाला नंबर कौन सा है, ये एटी टू, ये नाइन्टी टू और ये ट्वेंटी नाइन। तो छोटा कौन सा होता है, ट्वेंटी नाइन, तो ये आएगा थर्ड नंबर पे, ठीक है। ये जो नंबर है ये आएगा थर्ड नंबर पे, ठीक है। अब आपके पास ये दो नंबर बचे, नाइन थाउजेंड एटी टू और नाइन थाउजेंड नाइन्टी टू, ठीक है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे बताना है कि एटी टू बड़ा होता है कि नाइन्टी टू बड़ा होता है। नाइन्टी टू बड़ा होता है ना एटी टू से, तो नाइन्टी टू क्या आएगा लास्ट में आएगा और उससे पहले क्या आएगा एटी टू, मतलब ये आएगा यहाँ पे फोर्थ नंबर पे और ये आएगा फिफ्थ नंबर पे। आपने इसको भी ऊपर वाले के आंसर की तरह लिखना है। अब देखो आपके पास जो सेकंड क्वेश्चन का आंसर है वो ये आया, ठीक है। थर्ड मैंने आपको ये कर दिया खुद ही, ठीक है। और फोर और फाइव जो है वो आप खुद करोगे, आप ट्राई करोगे इन क्वेश्चंस को करने का, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है। ये देखो ये आपके पास सेकंड का आंसर है और ये आपके पास थर्ड का आंसर है, और फोर और फाइव आपने खुद करने हैं, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, आप ये क्वेश्चन देख लो फर्स्ट सेकंड थर्ड, और बाकी आप खुद करोगे।